बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था कि इसमें माइनिंग करें और क्या इसकी रियलिटी है, कितनी इसकी सप्लाई है, क्या इसमें दो कॉइन माइन होते हैं, इन ऐप परचेज क्या है और जो लोग माइनिंग करना चाहते हैं उनको किस तरीके से माइनिंग करना है। तो सारा कुछ प्रोसेस जो यहाँ पे नोवा नेटवर्क में निकल के आया है और कितनी इसकी सप्लाई है, क्या क्या है इसका प्रोसेस, सारा कुछ आपको बताएंगे। तो चलेंगे सीधे टॉपिक पे। मैं आलोक आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने चैनल Technical Alok में। आपका कोई क्वेश्चन क्वेरी है फटाफट से comment बॉक्स के थ्रू बताइए। चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने आपको लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन आपको रीडायरेक्ट कर देगा सीधा सीधा प्ले स्टोर पे। लेकिन यहाँ पे हम जो प्रोसेस है इस एप्लीकेशन का और इस कॉइन का वो आपके सामने रखना चाहेंगे। इस एप्लीकेशंस में आप दो कॉइन माइन करते हैं, एक नोवा और दूसरा नोवा प्लस। तो ये आपका कन्फ्यूजन दूर हो चुका होगा कि नोवा कौन सा कॉइन है, नोवा प्लस कौन सा है, दोनों अलग अलग यहाँ पे बताए गए हैं। लेकिन एक चीज़ और बताना चाहेंगे, जब आपकी केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी तब जाकर के आप नोवा प्लस कॉइन माइन करेंगे और अभी जो आप यहाँ पे माइन कर रहे हैं वो आपका नोवा कॉइन है। आप लिंक पे क्लिक करके नोवा इंस्टॉल कर लेते हैं तो इंस्टॉल करने के बाद आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाता है और ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन वगैरह करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे इसकी जो सप्लाई रखी गई है काफ़ी ज़्यादा सप्लाई रखी गई है और जो सप्लाई है वो लगभग आप देखेंगे तो यहाँ पे सारा कुछ बताया गया है और किस तरीके से उस सप्लाई को यहाँ पे डिफाइन किया गया है, यानी माइनिंग के लिए क्या सप्लाई रखी गई है, प्राइवेट सेल के लिए क्या सप्लाई रखी गई है, कब तक आप सभी को विड्रोवल मिल पाएगा, ये सारा कुछ यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे जैसे ही आप आते हैं तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग यूजिंग नोवा पे आपको क्लिक करना है, साइन अप पे आपको क्लिक करना पड़ता है। यहाँ पे आप देखेंगे जो ये आपको यहाँ पे टिक मिल रहा है, ये आपको यहाँ पे इसी पे क्लिक करना होता है। अगर आपका यहाँ पे मान के चलिए रेफर कोड नहीं है तो आपको रेफर कोड स्क्रीन के सामने शो हो रहा है, इस रेफर कोड को आप यूज कर सकते हैं। अब इस कॉइन की माइन करने की ज़रूरत क्या पड़ी इनको, तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो इनकी तरफ से बताया गया है। यहाँ पे सबसे पहले आपको ईमेल डाल देना है और जो आप ईमेल यहाँ पे डालेंगे उसी पे आपको एक लिंक भेजा जाता है। तो जो इनका यहाँ पे ये सोशल मीडिया एप्लीकेशंस है, क्योंकि जिसमें आप माइनिंग कर रहे हैं ये इनका सोशल मीडिया एप्लीकेशंस है। और इस एप्लीकेशंस में जो लोग भी यहाँ पे एडवर्टीजमेंट कराने आएंगे यानी ऐड कराने आएंगे उन सभी को यही नोवा कॉइन यहाँ पे बाई करना पड़ेगा। इस वाले टिक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आगे का प्रोसेस आ जाएगा। तो ये जो कॉइन यहाँ पे किया जाएगा यानी जो लोग यहाँ पे बाई करेंगे इस कॉइन को तभी जा कर के इस एप्लीकेशंस पे ऐड दिखाया जा सकेगा। तो आपके सामने यहाँ पे स्पष्ट हो चुका होगा कि किस तरीके से ये करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पासवर्ड डालना है, यहाँ पे आपको री एंटर कर देना है वही पासवर्ड, और यहाँ पे आपको कंफर्म वाला ऑप्शन मिलता है, ये आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। आप यहाँ पे कंफर्म करते हैं। अब आपके सामने कैप्चा आता है, कैप्चा आपको फिल करना पड़ेगा, यानी यहाँ पे आपको लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट आपको जो भी सामने शो होता है वही आपको यहाँ पे फिल करना पड़ता है। लेकिन अब हम आ जाते हैं सीधे सीधे जो यहाँ पे प्रोसेस बताया गया है सप्लाई वगैरह का, वो आपके सामने रखना चाहेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे।
और जो आपका यहाँ पे अपडेट्स होगा एप्लीकेशंस के अंदर की किस तरीके से आपको केवाईसी वगैरह करनी है वो प्रोसेस आपके सामने रखना चाहेंगे। यहाँ पे एरर वगैरह आ सकता है तो मल्टीपल टाइम आपको ट्राई करना है और ये प्रोसेस आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, देख सकते हैं आपके पास ईमेल सेंड कर दिया गया है तो आपको इनबॉक्स ओपन कर लेना है ईमेल वाला। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आपका यहाँ पे शो हो रहा है इसी पे आपको क्लिक करना पड़ेगा ये वाला मेल, और इस पर जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक लिंक दिया जाता है, इसी लिंक को डिफ़ॉल्ट आपको क्रोम में ओपन करना है और क्रोम में जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपका यहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, यानी एक तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाता है। अब आपको वही एप्लीकेशन फिर से ओपन करना है, यानी नोवा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप स्किप कर सकते हैं इमेज वगैरह का। यहाँ पे आपको डिस्प्ले नेम बनाना है तो मैं यहाँ पे कुछ भी डिस्प्ले नेम बना लेता हूँ, मान के चलिए, ठीक है। और आप जो भी बनाना चाहते हैं आप सभी के ऊपर डिपेंड करता है, आप यहाँ पे बना लीजिए। और यहाँ पे नीचे आपको यूजर नेम बनाना पड़ता है, यूजर नेम जो भी आप बनाएंगे वही आपका यहाँ पे रेफर कोड रहता है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे कंफर्म कर देना है। दोनों चीज़ें डालने के बाद जैसे ही आप ये कर देते हैं आपका अकाउंट सक्सेसफुल बन जाता है। एप्लीकेशन में जैसे ही आप एंटर करेंगे यहाँ पे आने के बाद ये वाला जो आपको बटन शो हो रहा है पर डे आपको यहीं पे आना है और ये जो आपको यहाँ पे शो हो रहा है आप देख सकते हैं नोवास और एक नोवास प्लस, तो ये वाला आपको क्लिक करना पड़ता है लेस्ट माइन। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हैं आपकी माइनिंग यहाँ पे चालू हो जाती है और यहाँ पे लिख करके आता है कि ऐड आप देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हो मे बी लेटर कर देना है आपको, ये आपकी माइनिंग शुरू हो चुकी है, ठीक है। टोकन की जो मैक्सिमम सप्लाई रखी गई है वो आपके सामने यहाँ पे आ चुकी होगी, Novas plus token maximum supply token distribution. The maximum supply for Novas plus token is 50 billion, यानी 50 बिलियन यहाँ पे टोटल यहाँ पे सप्लाई रखी गई है। The total allocation for 50 billion Novas plus token will be as follows. Launching incentive, अब देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, स्टेकिंग, एयरड्रॉप, इकोसिस्टम। यहाँ पे बताया गया है कि कंटेंट क्रिएटर एंड वोटर्स जो हैं उनके लिए 30% रखा गया है, पब्लिक प्राइवेट सेल्स के लिए 25% रखा गया है, ट्रेजरी एंड इकोसिस्टम के लिए 30% रखा गया है, फाउंडर एंड एडवाइजर टीम के लिए पचास पंद्रह परसेंट रखा गया है। लेकिन मैं बताना चाहूँगा जो इनका यहाँ पे टोटल कॉइन है, इस कॉइन को किस तरीके से बर्निंग का प्रोसेस रखा गया है वो भी इसी में बताया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे utility of Novas plus token, यहाँ पे आप देखेंगे Novas token maximum supply and token distribution, the supply Novas token unlimited. यहाँ पे बताया गया एक तरीके से सप्लाई अनलिमिटेड है, लेकिन वहाँ पे जैसा कि बताया गया है 50 बिलियन है तो 50 बिलियन ही है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। When there one token being minted, यहाँ पे बताया गया कि जब एक टोकन आप सभी माइन करते हैं तो Novas network user another zero point twenty five Novas token will allocated Nova network treasury, यानी आप सभी ने एक कॉइन यहाँ पे माइन किया तो जीरो पॉइंट टू फाइव टोकन यहाँ पे ट्रेजरी के लिए रखा जाएगा, यानी इतना माइन वहां पे भी हो जाता है। Hence Novas token total distribution follow for 80% community के लिए रखा गया है, 20% ट्रेजरी के लिए रखा गया है। अब देखिए आप सभी को ये जो यहाँ पे फंड वगैरह है यानी प्रॉफिट वगैरह है तब तक नहीं मिलेगा जब तक इस एप्लीकेशन पे यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नहीं आता है। तो अब आप आप सभी के सामने काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं यहाँ पे क्लियर हो चुके होंगे, लेकिन यहाँ पे आप देखिए utility of Novas token, token is basic unit for Nova network, यानी जो Nova Network की एप्लीकेशन है, क्योंकि सोशल मीडिया एप्लीकेशन है, जैसे आपका टिकटॉक था ऐसे ही ये भी है। तो यहाँ पे बताया गया है कि मेन टोकन जो इसका है वो यही है, यानी नोवास टोकन है। यहाँ पे आप देखेंगे P to P transfer, you may initial P to P transfer tips for contribution of user goodwill gift, subscribe content and paywall, once back subscribe and pieces content paywall. यहाँ पे बताया गया है कि जो दो परसेंट यहाँ पे टोकन्स है वो ट्रांजैक्शन फीस के तौर पर रखा जाएगा और ये यहाँ पे बर्न होता रहेगा। यानी दो परसेंट जब आप एक ट्रांजैक्शन करते हैं सौ कॉइन का, तो दो परसेंट उसका मान के चलिए दो कॉइन आपका यहाँ पे बर्न हो जाएगा। मान के चलिए आप दो हज़ार टोकन का यहाँ पे कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसका दो परसेंट यहाँ पे बर्न होगा। तो यही प्रोसेस रखा गया है। Pay for poll position and comments and post. अब देखिए यहाँ पे पोस्ट वगैरह करने के या वीडियोस वगैरह के यहाँ पे जो कंटेंट वगैरह अपलोड करेगा उसको भी उसके हिसाब से ही टोकन यहाँ पे दिया जाएगा। केवाईसी का भी अपडेट अब आपको दे देते हैं। केवाईसी how and why, यहाँ पे बताया गया है no more waiting for KYC, everyone can do it, यानी यहाँ पे किसी को वेट नहीं करना है केवाईसी के लिए, बताया गया है केवाईसी आप कर सकते हैं। User are initial KYC after logging Nova network and consensus number of day, यानी कुछ दिन, दिन तक जब आप यहाँ पे माइनिंग कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे ये यानी जो आपकी यहाँ पे केवाईसी है वो इनेबल की जाएगी, तब जाकर के आप केवाईसी पास कर पाएंगे। जैसे ही आप एक बार यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करते हैं, once you have pass KYC you and start earning both Novas plus token. यहाँ पे बताया गया है कि जैसे ही आप यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका नोवास प्लस टोकन यहाँ पे माइन हो जाएगा, लेकिन जब तक आप केवाईसी नहीं करते हैं तब तक आपका क्या होगा, नोवा टोकन होगा। में जब आप आते हैं तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये आपको मिलता है केवाईसी का सेक्शन, यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखाता है tap to check in button for blue start building for five days, यानी फाइव डेज तक जब आप यहाँ पे वगैरह कर लेंगे तो उसके बाद हो सकता है कि आपके लिए चांस रखा जाए केवाईसी का। अनलॉक केवाईसी आफ्टर फाइव डेज, यहाँ पे बताया गया है कि पाँच दिन तक तो आपको कम से कम यहाँ पे माइनिंग करनी ही करनी है, उसके बाद ही ये सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा। अब आप सभी के सामने काफ़ी सारे यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो चुके होंगे। एक घंटे में ज़ीरो पॉइंट सिक्स जीरो कॉइन दिया जाता है यहाँ पे। अब आप माइनिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सारा कुछ प्रोसेस हमने आपके सामने रख दिया है और आगे का जो अपडेट आएगा ब्लॉकचेन वगैरह का वो भी हम आपको बताएंगे। तो ये यहाँ पे एप्लीकेशन लॉन्च होगा या नहीं होगा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आप मान सकते हैं, लेकिन सीलिया यहाँ पे हंड्रेड परसेंट लॉन्च होगा और उसका लिंक भी हमने आपको दे दिया, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमसे कोई गलती हो जाती है छोटा भाई समझ के माफ कीजिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार। किसी अदर टॉपिक पे फिर होगी आपसे मुलाकात। Thank you for watching.